Hi student, class eighth, subject math, chapter second power. Student इसकी लास्ट एक्सरसाइज चल रही है two B, question number five. Question number five से स्टूडेंट पहले जो मैं क्वेश्चन है वो हो चुके हैं, बाकी बचे हुए आप घर पे आप ट्राई करें, होमवर्क करें उसका और कम्प्लीटली आप उसकी फेयर बनाएं। ओके, और कोई भी स्टूडेंट क्वेश्चन नहीं आता है तो आप कॉल करके भी पूछ सकते हैं, और स्टूडेंट आप उस पर व्हाट्सएप पे किसी के ज़रिए आप बता सकते हैं कि सर हमें ये वाला क्वेश्चन आप कंप्लीट करा दीजिए, हम उसे करा देंगे। ओके स्टूडेंट, तो इसमें क्वेश्चन नंबर फाइव स्टूडेंट है इसमें एक्सरसाइज में question number five, evaluate the following this. इसमें फाइव स्टूडेंट क्वेश्चन है, इसमें फर्स्ट करा रहे हैं, देखिए सॉल्व। अब स्टूडेंट क्या करेंगे, इसमें सबसे पहले हम ब्रैकेट ही सॉल्व करते हैं, ब्रैकेट। तो 625 के पहले हम क्या करते हैं, फैक्टर। तो 625 के हम क्या करेंगे, फैक्टर। तो 5 से करेंगे 125, 5, 25, 5, 5 और 5, 1। ऐसे आप इसके करेंगे 2 की पावर 4 होगा। तो अब हम इसे 7, इसको हम क्या ले सकते हैं, 5 की पावर 4। तो 5 की पावर 4 और स्टूडेंट पावर भी ये है, अब तो हम डायरेक्टली कर सकते हैं। अब इसका क्या हो जाएगा, वन अपॉन फोर प्लस ये सिक्सटीन के फैक्टर करोगे टू की पावर फोर आएगा और इसकी पावर है टू, वो sorry one upon four, one upon four, और इस पूरे ब्रैकेट की जो पावर है वो है आपकी टू और होल पावर है स्टूडेंट वन अपॉन थ्री। अब क्या करेंगे स्टूडेंट, सेवन पावर पावर का क्या होगा, मल्टीप्लाई, तो four multiply one upon four plus two की power four multiply one upon four power two और power one upon three. Okay, अब क्या करेंगे हम इसमें, फोर से फोर कैंसिल, फोर से फोर कैंसिल, तो सेवन यहाँ पर बचा फाइव की पावर वन मतलब फाइव प्लस टू की पावर वन मतलब टू, इसकी पावर है टू और whole power one upon three. अब हम इधर देखते हैं स्पेस की वजह से। अब क्या करेंगे स्टूडेंट इसमें, अब ब्रैकेट अभी कंप्लीट नहीं हुआ सॉल्व, फाइव प्लस टू फाइव प्लस टू हो जाएगा स्टूडेंट आपका सेवन, और ये ब्रैकेट क्लोज, उसकी पावर टू है और इसकी पावर है आपकी वन अपॉन थ्री। ओके, अब क्या करेंगे इस यहाँ पर, अब आप जानते हैं सेवन की पावर यहाँ पर कितनी है, टू है, सेवन मल्टीप्लाई सेवन की पावर टू और इसकी होल पावर कितनी है, वन अपॉन थ्री। फिर क्या होगा स्टूडेंट, दोनों के बेस सेम, पावर ऐड हो जाएंगे, इसकी पावर कितनी है वन, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, बेस सेम है पावर ऐड हो जाएंगे तो वन और टू थ्री, तो सेवन की पावर थ्री डायरेक्ट कर सकते हैं और इसकी पावर कितनी है थ्री, पावर पावर का क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा इसका, पावर पावर का मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा सेवन की power three multiply one upon three, three से थ्री कैंसिल, सेवन, सेवन की पावर वन मतलब सेवन। ओके स्टूडेंट, इसका आंसर कितना आएगा सेवन। अब देखिए स्टूडेंट नेक्स्ट, अब स्टूडेंट क्वेश्चन देखते हैं इसमें सिक्स, क्वेश्चन नंबर सिक्स। अब सिक्स में क्या है student, solve of x, solve for x. यहाँ पर हम क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे एक्स को। देखिए अब इस तरीके से करते हैं जैसे आपको क्लियरली दिखाई दे रहा होगा। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट स्टूडेंट, इसमें क्या है कि जैसे इसमें वन मिनट देखते हैं कि सपोज कोई हमारे पास से कोई नंबर है एट और इधर भी एट है तो इक्वल का साइन लगा सकते हैं। अब स्टूडेंट इसके हम फैक्टर करें तो टू की पावर थ्री और इसके भी फैक्टर करें तो टू की पावर थ्री। अब गौर से देखें स्टूडेंट कि दोनों की जब बेस सेम है तो पावर भी इक्वल होंगी, पर लेकिन ये कब होगा इक्वल में, कि जब बेस सेम होंगे, जब दोनों की बेस सेम होंगे तो पावर आपकी क्या होंगी, इक्वल होंगी। ओके, यही मेथड बस आपको लगाना है कि सपोज टू की power x is equal to sixteen, तो दोनों की तरफ बेस सेम कर लो, तो इसके यदि हम फैक्टर करेंगे तो कितना आएगा, टू की पावर फोर आएगा। और अब आप देख रहे होंगे यहाँ पर स्टूडेंट कि दोनों के बेस सेम है तो पावर आपकी क्या होंगी, इक्वल होंगी, तो x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, फोर आ जाएगी। हमें क्या करना है कि दोनों तरफ किसी भी कंडीशन में आपको बेस सेम करना है, पावर आपकी क्या हो जाएंगी, इक्वल हो जाएंगी। तो x की वैल्यू कितनी आ गई, फोर। अब और देखते हैं स्टूडेंट इसका सेकंड क्वेश्चन।
कि फाइव की power x is equal to one. अब स्टूडेंट इधर तो फाइव है नहीं, तो अब क्या करोगे आप? कुछ नहीं, वेरी सिंपल, फाइव की पावर एक्स। अब यहाँ पर स्टूडेंट मैं ये नहीं लिख सकता फाइव की पावर जीरो, क्योंकि फाइव की पावर जो जीरो है उसका भी तो वैल्यू वन होता है, तो दोनों के बेस सेम है, तो पावर आपकी क्या हो जाएंगे, इक्वल हो जाएंगे, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, जीरो आ जाएगी। ओके, फिर हम और आगे देखें स्टूडेंट इसमें, फिर देखते हैं इसमें क्वेश्चन नंबर आपका फोर, क्वेश्चन नंबर फोर। तो यहाँ पर क्या है, फोर की पावर, फोर की power two x minus one is equal to two fifty six. तो अब क्या स्टूडेंट, इधर तो बेस फोर है, <clears throat> सॉरी इधर तो बेस आपका फोर है, इधर भी आपको बेस फोर, फोर बनाना है किसी भी कंडीशन में। तो हम क्या करेंगे, टू फिफ्टी सिक्स का क्या करेंगे, फैक्टर करेंगे। तो ये टू से जाएगा वन ट्वेंटी एट, टू से सिक्सटी फोर, टू से thirty two, two sixteen, two eight, two four, two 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 और वन। तो देखो पेयर बना लेते हैं, एक फोर का ये पेयर बन गया, एक फोर का ये पेयर बन गया, एक फोर का ये पेयर बन गया और एक फोर का ये पेयर। फोर का क्यों बना रहे हैं, क्योंकि हमें बेस फोर लेना है। तो हम क्या करेंगे, फोर की power two x minus one is equal to, तो one two three four, four की पावर आप फोर लिख सकते हैं। देखो फोर की पावर वन, फोर की पावर वन, फोर की पावर वन, फोर की पावर वन, तो आपका फोर की पावर कितना आ गया, फोर आ जाएगा। क्योंकि देखो फोर, देखो ये फोर फोर के मैंने बोला है, फोर टू टू जा फोर, टू टू जा फोर और टू टू जा फोर। अब यहाँ पर फोर कितनी बार लिखा है, फोर बार लिखा है, तो दोनों के बेस क्या हो गए, सेम, पावर इक्वल कर दो। तो two x minus one is equal to two x minus is equal to four. तो अब आपका यहाँ पर स्टूडेंट क्लियर हो गया होगा कि अब ये वन उधर जाएगा तो two x is equal to four और ये वन उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस वन। तो two x is equal to five, two x is equal to five, तो एक्स इज इक्वल टू आ जाएगा स्टूडेंट, ये मल्टीप्लाई में है तो डिवाइड हो जाएगा फाइव अपॉन टू। ओके, अब स्टूडेंट इसमें क्वेश्चन देखते हैं नाइन। नाइन में क्या दिया है यहाँ पर स्टूडेंट कि रूट थ्री की whole power ten is equal to three की पावर एक्स।
अब स्टूडेंट क्या है कि अब आप गौर से देखें तो इधर तो बेस है थ्री, मगर इधर तो थ्री नहीं है। मगर ये जो रूट है ये एक्चुअल में होता क्या है, थ्री की power one upon two, yes है नो, और इसकी होल पावर कितनी है टेन, तो थ्री एक्स हो जाएगा। अब क्या होगा यहाँ पर पावर पावर का मल्टीप्लाई, तो three one upon two multiply ten is equal to three की पावर एक्स, और टू से कट गया ये फाइव बार, तो थ्री की power five is equal to three की पावर एक्स। तो यहाँ पर आपका आ जाएगा बेस सेम है, पावर आपकी इक्वल आ जाएंगी, तो ये एक्स की वैल्यू आ जाएगी आपकी फाइव। ओके, और स्टूडेंट इसमें क्वेश्चन वैसे सभी सिंपल हैं, कोई इसमें ऐसा कोई टफ क्वेश्चन नहीं है कि आपको कोई प्रॉब्लम क्रिएट हो कि इस क्वेश्चन को हम नहीं कर सकते हैं, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। अब एक लास्ट क्वेश्चन और देख लेते हैं, ट्वेल्व। तो क्या है ये थ्री मल्टीप्लाई फोर की power two multiply twenty five की power one upon two plus twenty seven की power one upon three is equal to root three की होल पावर एक्स। अब क्या करेंगे यहाँ पर स्टूडेंट, देखो यहाँ पर आपका थ्री है और ये फोर का स्क्वायर, फोर का स्क्वायर कितना होता है आपका सिक्सटीन, और सिक्सटीन थ्री जा, सिक्सटीन थ्री जा आप समझ गए होंगे फोर्टी एट प्लस। अच्छा ये student one upon power two है वो एक्चुअल में रूट ट्वेंटी फाइव है, ये मल्टीप्लाई है स्टूडेंट, यहाँ पर मल्टीप्लाई है, तो ये आ जाएगा रूट ट्वेंटी फाइव प्लस फिर आपका क्या है वन अपॉन थ्री, तो ये cube root twenty seven is equal to root three की होल पावर एक्स। ओके, अब क्या करेंगे स्टूडेंट यहाँ पर forty eight root twenty five की वैल्यू फाइव प्लस और इसका ट्वेंटी सेवन का क्यू रूट कितना होता है आपका, रूट ट्वेंटी सेवन का क्यू कितना होता है आपका three is equal to root three की होल पावर एक्स। तो ये आ जाएगा फाइव एट जब फोर्टी ज़ीरो, कैरी आपकी फोर और फाइव फोर जा ट्वेंटी और फोर ट्वेंटी फोर और प्लस के three is equal to root three x. तो ये आ जाएगा two forty three is equal to root three की पावर एक्स। अब इसको क्या बनाना है स्टूडेंट, आपको रूट में बनाना है, क्यू रूट में। तो ये किसका होता है आपका, तो बस वो इस स्क्वायर रूट बना लेना और फिर आपका क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा। तो इसके हम फैक्टर करें तो कितना आएगा स्टूडेंट, देखो अब देखिए आप, पहले इसमें टू का तो डिवाइड जाएगा नहीं, थ्री का जाएगा। थ्री का करो एट ज़ीरो, वो आपका एट बार चला गया, वन बार एट्टी वन, फिर थ्री से किया ट्वेंटी सेवन, फिर थ्री से किया नाइन, थ्री से थ्री और थ्री से आपका वन। तो अब यहाँ पर क्या आ जाएगा स्टूडेंट, तो ये आ जाएगा थ्री की पावर फाइव। यहाँ तक कोई प्रॉब्लम होगी नहीं, क्योंकि देखो one two three four five. अब क्या है कि इधर तो रूट ये आ गया। अब यहाँ पर क्या करेंगे कि ये जो है थ्री की पावर हम वन अपॉइंट टू लिख सकते हैं, उसकी होल पावर एक्स, इतना तो लिख जाएगा। अब क्या होगा, थ्री की पावर फाइव और पावर पावर का क्या होता है, मल्टीप्लाई होता है, तो ये हो जाएगा एक्स अपॉन टू। दोनों के बेस क्या हो गए, सेम, पावर इक्वल हो जाएंगे। तो five is equal to x upon two, five is equal to x upon two, ये डिवाइड में है तो मल्टीप्लाई आएगा तो x is equal to ten. तो अगर टू का मल्टीप्लाई इसमें करेंगे तो कितना आ जाएगा, टेन। तो आई होप आपको स्टूडेंट क्लियर हो गया होगा। तो ये स्टूडेंट आपकी जो चैप्टर सेकंड है वो कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट वीडियो से हम स्टार्ट करेंगे chapter third square and square root. Okay, thank you student.